हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो का टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जैसा कि आप देख रहे हैं, बाउंड्री लाइन हमने कर रखी है। ये एक प्लॉट साइज़ है जिसका हमने फर्स्ट फ्लोर डिज़ाइन करना है। Ground floor as per existing है। देख लीजिए तीन पिक्चर्स हैं यहाँ पे। ये पिक्चर जो बाउंड्री लाइन हमने बनाई हुई है ब्लू कलर की, ये हमारा प्लॉट है। और इसमें क्लाइंट की जो रिक्वायरमेंट थी, तीन बेडरूम, तीनों के साथ जो है अटैच लैटरिन बाथरूम होना चाहिए, प्लस किचन, ड्राइंग रूम, ये सारी चीज़ें। और सीढ़ी आपकी एज़ पर एग्जिस्टिंग यहाँ पे है। ठीक है, उसका कुछ एक व्यू कुछ इस तरीके से है, ये सामने से है। ठीक है, इसमें जो है आपकी नौ इंच की वॉल चलानी है क्योंकि इसमें कोई भी कॉलम नहीं है। और ये हमारे लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि इसमें कोई कॉलम नहीं है, हम कैसे भी करके इसको डिज़ाइन कर सकते हैं। ठीक है, अगर कॉलम होता तो हम उनकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर पाते। ठीक है, तो एक बार चलिए प्लान देख लेते हैं। ये हमने इतने सारे ऑप्शन बनाए थे जिसमें से ये लास्ट वाला ऑप्शन फाइनल हुआ था। तो चलिए हम सबसे पहले जो है लास्ट वाला ऑप्शन देखेंगे। उससे पहले हम देख लेते हैं कि क्लाइंट से जो हमने टेंटेटिवली डायमेंशन साइज़ मांगा था वो कुछ इस तरीके से स्केच फॉर्म में दिया था उन्होंने। उसके बाद हमने इसको कुछ इस तरीके से प्लॉट किया। ठीक है, एज़ पर एग्जिस्टिंग जो सीढ़ी है यहाँ पे आके आप लॉबी में चढ़ जाते हैं, लॉबी, और यहाँ पे आपका डाइनिंग एरिया आ जाता है। उसके बाद किचन आ जाता है। किचन का साइज़ जो है काफ़ी अच्छा मिल गया है। प्लस इसमें क्या है कि हमारा ये जो ड्राइंग रूम वाला एरिया बन जाता है, सामने मंदिर हो गया। उसके बाद यहाँ पे एक गेस्ट रूम मिल जाता है हमें बारह बाई ग्यारह का। प्लस इसके साथ एक छोटा सा छोटा सा क्या काफ़ी अच्छा साइज़ है, बाथरूम मिल जाता है अटैच, एक शाफ्ट मिल जाती है। क्योंकि इसमें हर बाथरूम के साथ हमें एक शाफ्ट देनी पड़ेगी, इसलिए क्योंकि यहाँ पे क्या है कि चारों साइड से अदर प्रॉपर्टी है, दूसरे की ज़मीन है। ठीक है, तो हम दूसरे में नहीं छोड़ सकते। यहाँ पे मास्टर बेडरूम है जिसका साइज़ काफ़ी बड़ा है। इसके साथ भी हमने अटैच बाथरूम दिया हुआ है, प्लस शाफ्ट। किड्स बेडरूम है, यहाँ पे टॉयलेट है किड्स बेडरूम के लिए, किड्स बेडरूम के लिए यहाँ पे बाथरूम है, शाफ्ट है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमने इस प्लान में करके दिया और उनको काफ़ी अच्छा लगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर भी करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।